नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अमेरिका ने हमारी वैक्सीन बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल देना था उसे मना कर दिया और कहा कि उन्हें भी इसकी ज़रूरत है और उनके लिए अमेरिका फर्स्ट नीति है। तो ऐसे में दोस्तों इंडिया को वैक्सीन बनाने के अंदर प्रॉब्लम इसके अंदर हो सकती है। हालांकि इंडिया के पास खुद की बनाई हुई भी वैक्सीन है। और ये बात हमने इसलिए डिस्कस की थी कि कल को दोस्तों इंडिया जो अदर कंपोनेंट है, जो डिफेंस सेक्टर में हमने उनसे वेपन सिस्टम खरीदे हैं, उनके ऊपर भी लगाए जाते हैं, इनकी भी अगर डिले हो जाती है या मना कर देता है अमेरिका तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है अगर वह अपनी जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन हमें देने से मना कर दे, या फिर अगर हम एस चार सौ खरीदते हैं और उसके एवज में हमारे ऊपर सैंक्शन लगा दे। तो ऐसे में दोस्तों हमने डिस्कस किया था कि फ्रांस से एम एटी एट इंजन को खरीदा जा सकता है या लोकली बनाया जा सकता है, लेकिन दोस्तों एम एटी एट इंजन के अंदर भी कुछ प्रॉब्लम्स है। और साथ ही दोस्तों इसके अलावा इंडिया के पास एक और भी विकल्प है, तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अमेरिका अगर अपने जनरल इलेक्ट्रिक का एफ चार सौ चार इंजन जो तेजस एम के वन ए में लगाया जा रहा है सप्लाई करने से मना कर देता है, तो हमारे पास फ्रांस का ऑप्शन है, उसके सैफरन का एम एटी एट इंजन जो है, जो राफेल फाइटर जेट को भी पावर देता है, उसे हम इजीली हासिल भी कर सकते हैं और इसके अलावा दोस्तों उसे इंडिया में भी बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस इंजन के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये कम से कम नाइन किलो न्यूटन के थ्रस्ट से अंडर पावर होता है, यानी कि दोस्तों अगर इसे हम तेजस एम के वन ए में लगाते हैं तो कम से कम नाइन किलो न्यूटन का थ्रस्ट कम मिलता है या पावर कम मिलती है, और इसका सीधा सीधा प्रभाव पड़ेगा तेजस एम के वन ए की वेपन और फ्यूल लोड कैरिंग करने की कैपेसिटी के ऊपर। हालांकि दोस्तों ये इंजन वजन के अंदर थोड़ा हल्का भी है, ये इसकी पॉजिटिव चीज़ भी है, लेकिन फिर भी दोस्तों जितने वेपन सिस्टम हमें तेजस एम के वन ए में कैरी करने हैं उसे उठाने की क्षमता नहीं रखता, हमें थोड़े वेपन सिस्टम कम करने पड़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों जो तेजस एम के टू है उसका वेट 17.5 टन है, तो ऐसे में दोस्तों उसके अंदर इसकी पावर और भी ज़्यादा कम हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर हमें ज़्यादा पावरफुल इंजन चाहिए और हम जनरल इलेक्ट्रिक का एफ चार सौ चौदह इंजन उसके अंदर इस्तेमाल करने वाले हैं जो और भी ज़्यादा पावरफुल है। तो ऐसे में एम एटी एट का विकल्प तेजस एम के टू के लिए बिल्कुल भी नहीं रह जाता। और इसके अलावा दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होगी कि हमने टेस्ट डेमोन्स्ट्रेटर जो बनाया है, चाहे वह तेजस एम के वन का हो या तेजस एम के टू का, उनके अंदर हमने जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन इस्तेमाल किए हैं। तो हो सकता है दोस्तों कि नए इंजन के साथ जाने में हमें दोबारा से टेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर भी इन्हीं इंजन का इस्तेमाल करना पड़े और इससे हमारे प्रोग्राम के अंदर भी डिले हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों दो 2011 के अंदर M-88 Engine का ही एक वर्जन जो एम एटी एट फोर ही था, इसे भी सामने लाया गया था। ये एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर था और कहा गया था कि इसके अंदर थ्रस्ट 90 किलो न्यूटन तक होगा आफ्टर बर्नर के साथ में। तो ये इंजन हमारी समस्या को दूर कर सकता था, लेकिन दोस्तों अभी तक इसने प्रोडक्शन के अंदर एंट्री नहीं ली है। यानी कि दोस्तों जब तक ये डेवलप नहीं होता तब तक हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, और जो चीज़ डेवलप नहीं हुई है उसे हम अपने फाइटर जेट के अंदर लगाने के बारे में सोच भी नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों इससे हमारा प्रोग्राम फिर से डिले हो सकता है। तो ऐसे में दोस्तों फिर इंडिया के लिए क्या ऑप्शन बचता है? तो इंडिया के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है वो है दोस्तों रोल्स रॉयस का ई जे टू हंड्रेड इंजन। और दोस्तों आपको बता दें कि जब हमने इंजन को पहले तेजस एम के टू प्रोग्राम के लिए सिलेक्ट करना था तो कंपटीशन के अंदर ये भी इंजन था, लेकिन ये इसलिए रिजेक्ट हो गया क्योंकि इसका जनरल इलेक्ट्रिक के एफ चार सौ चौदह इंजन के तुलना में प्राइस हाई था। हालांकि दोस्तों तेजस एम के टू के अंदर अगर इसे इस्तेमाल किया जाता है तो फिर भी दोस्तों इसके अंदर थोड़ा सा अंडर पावर जरूर रहेगा अगर इसका कंपैरिजन जनरल इलेक्ट्रिक से किया जाए, लेकिन फिर भी उससे कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं होगी, इसकी पावर अच्छी खासी है। और इस इंजन को सिलेक्ट करने का सबसे बड़ा फायदा इंडिया को ये होगा कि इंडिया एक Joint Venture के तहत 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास का इंजन बनाना चाहता है, स्पेशली अपने ए एम सी ए टू के लिए। तो ऐसे में दोस्तों अगर इस इंजन को इंडिया के अंदर ही बनाने के लिए भी लाइसेंस मिलता है तो हमारे पास एक प्राइवेट सेक्टर के अंदर एक लाइन बन जाएगी जहां पर इंजन बनाया जा सकता है, और साथ ही रोल्स रॉयस के साथ में एक Joint Venture करके 110 किलो न्यूटन के इंजन को बनाने के लिए भी काम आगे बढ़ाया जा सकता है। और इसके अलावा दोस्तों अगर हम M-88 Engine खरीदते हैं फ्रांस से तो उसके अंदर हमें राफेल फाइटर जेट का भी और ऑर्डर देना पड़ेगा, लेकिन रोल्स रॉयस के साथ में ऐसा नहीं है। और इसीलिए अगर हमें अमेरिका जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन देने से मना करता है तो ई जे टू हंड्रेड हमारे लिए सबसे बेस्ट इंजन रहेगा हमारे फाइटर जेट को पावर देने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।